आज आप जिस विशाल भारत को रोज़ाना देखते हैं, उसकी कल्पना लौह पुरुष सरदार वल्लभभाई पटेल के बिना कभी पूरी ही नहीं हो पाती। सरदार वल्लभभाई पटेल ने ही भारत की सभी छोटी छोटी रियासतों और बड़े राजघरानों को एक करके इस विशाल भारत का निर्माण किया था। आज की इस वीडियो में हम आपको लौह पुरुष सरदार वल्लभभाई पटेल के जीवन के बारे में बताएंगे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका saral history चैनल के एक और नए वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर जरूर करना, और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर चालू कर लें। सरदार वल्लभभाई पटेल का जन्म 31 अक्टूबर 1875 को गुजरात के नाडियाड में एक जमींदार परिवार में हुआ था। वे अपने पिता झावर भाई पटेल एवं माता लाडबाई की चौथी संतान थे। जब वल्लभ भाई पटेल 13 साल के थे तब उनका विवाह झवेरबाई से कर दिया गया था। जब वल्लभ भाई पटेल 33 साल के थे तभी झवेरबाई की कैंसर से मृत्यु हो गई थी। Sardar Patel के 5 भाई एवं एक बहन थी। सरदार वल्लभभाई पटेल और झवेरबाई को एक पुत्र और एक पुत्री थे। सरदार वल्लभभाई पटेल इंग्लैंड से वकालत की पढ़ाई पूरी करके साल 1913 में भारत वापस लौट आए। Sardar Patel महात्मा गांधी के सत्याग्रह से काफ़ी प्रभावित थे और साल 1918 में गुजरात के खेड़ा में सूखा पड़ा हुआ था और उस सूखे की वजह से किसान अंग्रेजी सरकार को टैक्स देने में असमर्थ हो गए थे। ऐसे में किसानों ने सरकार से टैक्स में राहत की मांग की थी, जिसे अंग्रेज सरकार ने खारिज कर दिया था। मांग खारिज होने के बाद महात्मा गांधी के निर्देश पर सरदार वल्लभभाई पटेल ने खेड़ा में सत्याग्रह की अगुवाई की। सरदार वल्लभभाई पटेल के नेतृत्व में किसानों के प्रदर्शन के आगे अंग्रेजी सरकार को झुकना पड़ा और किसानों को टैक्स में रियायत देनी पड़ी। सरदार वल्लभभाई पटेल देश के पहले प्रधानमंत्री हो सकते थे, लेकिन महात्मा गांधी के निर्देश पर उन्होंने इस दावेदारी से अपना नाम वापस ले लिया था और जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री बने थे। बताया जाता है कि सरदार वल्लभभाई पटेल के पास खुद का मकान तक नहीं था और वह अहमदाबाद में एक किराए के मकान पर रहते थे। कहते हैं कि जब 15 दिसंबर 1950 को मुंबई में उनका निधन हुआ तब उनके बैंक खाते में केवल 260 रुपये मौजूद थे। बारडोली का सत्याग्रह साल 1928 में साइमन कमीशन के खिलाफ किया गया था। इसमें सरकार द्वारा बढ़ाए गए टैक्स का विरोध किया गया। उस समय देश के किसानों की एकता को देखकर ब्रिटिश वायसराय को उनके सामने झुकना पड़ा था। इस बारडोली के सत्याग्रह के कारण पूरे देश में वल्लभ भाई पटेल का नाम रोशन हुआ और लोगों में आत्मविश्वास बढ़ने लगा। बारडोली के इस आंदोलन के सफल होने के बाद बारडोली के लोग वल्लभ भाई पटेल को सरदार कहकर बुलाने लगे। इसके बाद ही उन्हें Sardar Patel के नाम से जाना जाने लगा। सरदार वल्लभभाई पटेल ने अपने दायित्वों का निर्वहन करते हुए 600 छोटी बड़ी रियासतों का भारत में विलय कराया था, जिससे एक विशाल भारत का निर्माण हुआ। भारत में देशी रियासतों का विलय स्वतंत्र भारत की सबसे बड़ी और पहली उपलब्धि थी और इस उपलब्धि सबसे विशेष योगदान सरदार वल्लभभाई पटेल का ही था।
अगर सरदार वल्लभभाई पटेल ऐसा नहीं करते तो शायद आज हम और आप जिस विशाल भारत को देख रहे हैं, ये ऐसा ना होता। महात्मा गांधी ने सरदार वल्लभभाई पटेल की नीतिगत दृढ़ता के लिए उन्हें सरदार और लौह पुरुष की उपाधि दी। इसी तरह सरदार वल्लभभाई पटेल भारत के लौह पुरुष कहलाने लगे। जब भारत देश उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हो गया तो उस समय सरदार वल्लभभाई पटेल को देश के पहले गृह मंत्री के रूप में कार्य करने की जिम्मेदारी दी गई थी। आज भी बहुत से लोग इस बात से सहमत हैं कि आज़ाद भारत में सरदार वल्लभभाई पटेल को भारत का पहला प्रधानमंत्री बनाया जाता तो सही रहता, क्योंकि वे प्रधानमंत्री पद के बेहतरीन और योग्य उम्मीदवार थे। अगर उस समय सरदार वल्लभभाई पटेल को प्रधानमंत्री बना दिया गया होता तो आज भारत देश की तस्वीर शायद कुछ और ही होती। जब साल 1948 में महात्मा गांधी की हत्या हो गई तो उस घटना से सरदार वल्लभभाई पटेल को गहरा आघात पहुंचा। उस घटना से वे अपने आप को बाहर नहीं निकाल पाए, जिसके चलते महात्मा गांधी की मृत्यु के कुछ महीने बाद उन्हें हार्ट अटैक आया। 15 दिसंबर 1950 को मुंबई के बिरला हाउस में सरदार वल्लभभाई पटेल का लंबी बीमारी से निधन हो गया था। आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो में कोई त्रुटि हो सकती है क्योंकि वीडियो में दी गई जानकारी इंटरनेट पर उपलब्ध स्रोतों के आधार पर है। त्रुटि के लिए आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं ताकि हम उस कमेंट को पिन कर सकें। दोस्तों, इतिहास के बारे में और अधिक जानने के लिए आप हमारी website W W W Saral history dot com पर ज़रूर विजिट करें। धन्यवाद।